आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो आज का हमारा क्वेश्चन है explain the phenomena of multiple reflection in brief. तो हमें बताना है मल्टीपल reflection होता क्या है। तो देखो, ये चीज़ आपको तब देखने को मिलती है जब कुछ मिरर्स को, जनरली हम लोग प्लेन मिरर्स का यूज़ करते हैं, कुछ प्लेन मिरर्स को कुछ इंक्लिनेशन के साथ रख देते हैं एक दूसरे के साथ, inclined to each other, each other at some angle. देखो अभी इसको डायग्राम से समझेंगे तो क्लियर होगा होता क्या है। नाम से समझ आ रहा है reflection बार बार हो रहा है, और कब होता है जब मिरर्स को आप किसी एंगल पे एक दूसरे के साथ रखते हो। हम इसका एक केस देखते हैं। मान लो ये एक मिरर है और ये दूसरा मिरर है, हमने इन दोनों को आपस में ज़ीरो डिग्री एंगल पे रख दिया है, ठीक है, बिल्कुल एक दूसरे के आमने सामने। अब जब हमने ऐसा रखा है इन दोनों एंगल्स को, तो मान लो यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रख दिया मैंने। अब इस ऑब्जेक्ट की एक इमेज यहाँ बनेगी और इस ऑब्जेक्ट की एक इमेज इस वाले मिरर पे भी बनेगी। अब इस इमेज का, इस इमेज को एज एन ऑब्जेक्ट ये ट्रीट करेगा, इसकी एक और इमेज बना देगा, राइट। और इस वाली इमेज को एज एन ऑब्जेक्ट ये ट्रीट करेगा और ये इसकी एक और इमेज नीचे बना देगा। सिमिलरली अब ये जो ये सेकंड इमेज बनी है इसको फिर से एक ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करेगा और एक और इमेज पीछे कहीं बना देगा, समझ रहे हो। तो ये जो चेन है ये इनफाइनाइट चेन है, रुकेगी नहीं। तो बेसिकली ये तो मैंने एक ऐसा एग्जाम्पल ले लिया जिसमें बहुत ज़्यादा मल्टीपल रिफ्लेक्शंस हो रहे हैं, इनफाइनाइट हो रहे हैं। इस एग्जाम्पल के थ्रू इनफाइनाइट रिफ्लेक्शंस या मल्टीपल reflection समझना बहुत ईजी हो जाता है, इसीलिए मैंने एग्जाम्पल ले लिया था। तो आप समझ गए कि अगर मिरर्स को किसी एंगल पे भी रखा जाएगा ना, अगर इन्हीं मिरर्स को मैं एट सम एंगल ऐसे सेट कर देता तो भी इसमें मल्टीपल reflection आप इजीली समझ सकते हो होंगे, क्योंकि अगर किसी ऑब्जेक्ट को यहाँ रखा तो इस ऑब्जेक्ट की एक इमेज यहाँ बनेगी, एक इमेज यहाँ बनेगी, और इस वाले को एज ए ऑब्जेक्ट ये ट्रीट करेगा और इसकी एक इमेज यहाँ बना देगा, और इस वाले को एज एन ऑब्जेक्ट ये ट्रीट करेगा और इसकी एक इमेज यहाँ बना देगा, समझ रहे हो। फिर ये इसकी फिर इमेज बनाएगा और ये प्रोसेस चलता रहेगा जब तक कि इमेज फॉर्मेशन और ना हो सके, ठीक है। कुछ जस्ट एक एग्जाम्पल दिया है मैंने, ऐसा कुछ होता है। अगर आपको निकालना हो कितनी इमेजेस बन रही हैं तो आप 360 बाय थीटा कर दीजिए, ठीक है। अगर ये वैल्यू आपकी इवन आती है तो आपका जो आंसर होगा नंबर ऑफ इमेजेस का वो सिंपली 360 बाय थीटा माइनस वन होगा। अगर ये ऑड आ रही है तो आपका जो नंबर ऑफ इमेजेस है वो सिंपली यही वैल्यू हो जाएगी 360 बाई थीटा की, ठीक है। तो इसके साथ ये क्वेश्चन हो जाता है कंप्लीट। I hope सबको समझ आ गया होगा मल्टीपल reflection एग्जैक्टली होते क्या हैं। हमें बहुत सारी बार reflection देखने को मिलता है जिसके कारण मल्टीपल इमेजेस बनती हैं, और एक कब बन रही है वो कंडीशन भी हमने देख ली।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।